बिस्मिल्ला रख्मान ने रहे में अस्सलाम अलेकुम वेलकम तो गौहर पॉब्लिशिस इस हमना बिंतिशेजान आज के इस वीडियो लेसिन में हम देखेंगे अपनी गौहर इंगलिश बुक 3 का यूनिट नमबर 7 जो के हमारे पास है इंजॉइंग फेस्टिवल्स और हम देखेंगे उसकी आज रीडिंग तो आएए करते हैं अब रीडिंग जैसे की स्क्रीन पे आपको पेज नमबर 65 ने जरा आ रहा है तो अब हम करते हैं इसकी रीडिंग पीपल एंजोएं मैने फेस्टिवल्स इन पाकिस्तान सम फेस्टिवल्स और विलिजिस और सम अर कल्चुरल Following are some of the festivals to be mentioned briefly Idul Fitr Idul Fitr is celebrated on the 1st of Shaval, the 10th month of Islamic calendar The Muslims celebrate this festival with great zeal and fervor The Muslims hug one another warmly, the exchange of sweet dishes is the common feature of the day Sibbi Festival Sibbi Festival is celebrated in Sibbi in the Bilochistan province It is held in the last week of February every year This festival starts with the Horse and Kettle Show After which some people bring their beautiful animals For example, cows and sheep to show the crowd at the festival Some people also bring industrial items to sell at the festival Horse and Kettle Show End of March till first week of April Horse and Kettle Show is held every year at Tera Ismail Khan KPK Local games, folk dances, kettle races and exhibition of local handicrafts are the main feature of this cultural festival Idul Adha Idul Adha is a great religious festival It commemorates the great sacrifice by Hz. Ibrahim a.s. It is celebrated on 10th of Zilhaj, 12th month of Islamic calendar Collective prayers are performed after sunrise Goat, sheep, cows and camel are sacrificed The Muslims say, eat Mubarak to one another and distribute meat among relatives, friends and poor Shandur Polo Festival Shandur Polo Festival is held every year in Gilgit, Baltistan Traditional polo tournament between the teams of Chitral and Gilgit is held on the highest polo ground of the world Shandur Pass Folk music, folk dances and other competitions are arranged A tent village is set up along Shandur Lake जी, अब चुलते हैं अपने post reading question पे के आपका favorite festival कौन सा है सबसे पहले हम देखते हैं के festival क्या होता है Festival यानि के तहवार और अब आप मुझे बताएं के आपका favorite festival यानि के आपका favorite तहवार कौन सा है और साथ ही मुझे आप ये बताएं के What type of dress do you wear on Idul Fitr and Idul Adha यानि के आप Idul Fitr और Idul Adha पे किस तरहां के कपड़े पहनना पसंद करते हैं अब सुदते हैं glossary यानि के words meaning की तरफ Festival जो के आपकी particular activity और एक तेवार होता है जो के आपका cultural या religiously आप उसको मनाते है Forgiveness यानि के किसी को माफ करना Fortune यानि के आपकी खुशकिस्मती को शोग करता है Zeal यानि के बहुत energy होना किसी काम में Life stock से मुराद है हमारे farm animals Persian परजिन से मुराद है हमारी basically एक modern एरानी यानि के फारसी language जी पाकिस्तान में लोग बहुत से तहवारों से लुटफफ़न दोस होते है कुछ तहवार मजबी है और कुछ सकाफ़ती जेल में चंद तहवारों का मुखतर जिकर किया गया है इदुल फितर एदुल फितर इसलामी कलेंडर के दस्वे महीने शवाल की यकम तरीकों में आई जाती है मुसल्मान ये तहवार बड़े जोश और जज़बे के साथ मिनाते है मुसल्मान एक दूसरे को गरम जोशी से गले मिलते है मीठे पकवान का तबदा इस दिन की आम बात है सिबी फेस्टिवल सुबाय बलोचिस्तान की शेहर सिबी में सिबी फेस्टिवल मनाया जाता है ये हर साल फरवरी के आखरी हफ़ते में मनकत किया जाता है ये तहवार गोडे और मुवेशियों को दिखाने से शिरू होता है इसके बाद कुछ लोग अपने खुबसूरत जानवर, मिसाल के तोर पर गाए और भेड मेले में मुझमे को दिखाने के लिए लाते हैं कुछ लोग मेले में फरोगत के लिए सेनटी शिया भी लाते हैं हॉर्स एंड कैटल शो, मार्च के आखिर से एपरिल के पहले हफ़ते तक हॉर्स एंड कैटल शो, हर साल डेरा इसमाईल खान केपी की मुनकत किया जाता है मकामी खेल, लोक, रक्स, मुवेशियों की दोड़ें और मकामी दस्तगारी की नुमाईश इस सिकाफ्ती तहवार की एहम खसूसियात है एदुल अज़ा, एदुल अज़ा एक अजीम मजभी तहवार है ये हज़रत अबरहीम लिएससलाम की अजीम कुर्बानी की याद दिलाता है ये इसलामी केलेंडर के बारवे महीने की दस दिलहच को मनाया जाता है तिलुए अफ्ताप के बाद इज्तमाई अबादात की जाती है बकरी, भेर, गाए और उँच कुर्बान की जाते है मुसल्मान एक दुसरे को ईद मुबारिक कहते है और रिश्चेदारों, दोस्तों और गरीबों में गोश्ट तक्सीम करते है शंदूर पोलो फेस्टिवल शंदूर पोलो फेस्टिवल हर साल गिल्गित बलस्तान में मनकद होता है रिवायती पोलो टूर्नामेंट चितराल और गिल्गित की टीमों के दिर्मियान तुनिया के सबसे उचे पोलो ग्राउंट शंदूर पास पर मनकद किया जाता है ये लोक मुसी की लोक रस्क और लोक रक्स और देगर मखाबलों का इखतमाम किया जाता है शंदूर जील के साथ ही एक खेमा गाउं भी काइम किया जाता है जी देर टीचर्ष एंडेर स्टूरेंट ये ता हमारा आज का वीडियो लेसन इस वीडियो लेसन में हमने गौहर इंग्लिश बुक 3 के युनिन नमर 7 की रीडिंग की I hope आपको ये वीडियो लेसन पसंद आया होगा एक नए वीडियो लेसन के साथ हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए अलाहाफस